दोस्तों Realme India में लॉन्च कर दिया है Realme 8 सीरीज़ में 5G phone, Realme 8 5G phone को इंडिया में। तो आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूँ OPPO A74 5G और Realme 8 5G phone का बारे में। ये दोनों फ़ोन का Full Specification Details Comparisons करने वाला हूँ। इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेटर है और क्या अंतर है दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में, और इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन परचेस करना सही रहेगा। अगर आप जानना चाहते हैं तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं क्या अंतर है दोनों फ़ोन का स्पेसिफिकेशन में। पहले यहाँ पे डिस्प्ले से शुरू करते हैं। OPPO A74 5G phone में डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display दिया गया है। इसमें नॉच देखने को नहीं मिलता है, छोटा सा एक पंच होल दिया गया है। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 20.9 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो 90.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिल जाता है और 90 हर्ट्ज़ का डिस्प्ले रिफ्रेश रेट दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Realme 8 5G phone, इसमें भी डिस्प्ले सेम दिया गया है, 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display दिया गया है। इसमें भी पाँच होल देखने को मिल जाता है। एस्पेक्ट रेशियो का बात करें तो 20.9 एस्पेक्ट रेशियो दिया गया है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो का बात करें तो 90.5% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो दिया गया है। इसमें भी 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। तो दोनों फ़ोन का डिस्प्ले में कोई अंतर नहीं है, ऑलमोस्ट सेम डिस्प्ले दिया गया है। और ये दोनों फ़ोन का कैमरा का बात करें तो OPPO A74 phone में ट्रिपल रियर कैमरा दिया गया है, जो प्राइमरी सेंसर है 48 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट सेवन अपर्चर का साथ में दिया गया है। और जो सेकेंडरी कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। और जो थर्ड कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया है। इसमें फोर के वीडियो के लिए सपोर्ट मिल जाता है, एल ई डी फ्लैश दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Realme 8 5G phone, इसमें भी ट्रिपल रियर कैमरा दिया गया, जो प्राइमरी सेंसर है 48 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट अपर्चर का साथ में दिया गया। और जो सेकेंडरी कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में डेप्थ सेंसर के लिए दिया गया है। और जो थर्ड कैमरा है 2 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट फोर अपर्चर का साथ में मैक्रो लेंस दिया गया है। इसमें भी फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग सपोर्ट मिल जाता है और एल ई डी फ्लैश दिया गया। और ये दोनों फ़ोन का सेल्फी कैमरा का बात करें तो OPPO A74 phone में 8 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट वन अपर्चर का साथ में पाँच सेल्फी कैमरा दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Realme 8 5G phone, इसमें 16 मेगापिक्सल का एफ टू पॉइंट वन अपर्चर का साथ में पाँच सेल्फी कैमरा दिया गया। तो सेल्फी कैमरा में यहाँ पे बाजी मार लेता है Realme 8 5G phone और रियर कैमरा दोनों में ऑलमोस्ट सेम दिया गया है। दोनों फ़ोन का परफॉर्मेंस प्रोसेसर का बात करें तो OPPO A74 phone में Qualcomm का 5G processor दिया गया है, Qualcomm Snapdragon 480 octa core processor दिया गया है। इसका क्लॉक स्पीड है 2.0 गीगाहर्ट्ज़ क्लॉक स्पीड पर चलता है। और जीपीयू का बात करें तो Adreno 619 GPU दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो Realme eight five G phone, इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी फाइव जी प्रोसेसर दिया गया है। MediaTek Dimensity seven hundred octa core processor दिया गया है। ये एक फाइव जी प्रोसेसर है। इसका क्लॉक स्पीड है two point two gigahertz clock speed पर चलता है। और जीपीयू का बात करें तो Mali G fifty seven M C two G P U दिया गया है। दोनों प्रोसेसर का प्रोसेस टेक्नोलॉजी का बात करें तो स्नैपड्रैगन फोर एटी प्रोसेसर ये एट नैनोमीटर पर आधारित है, एट नैनोमीटर पर चलते हैं। और यहाँ पे बात करें तो डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर ये सेवन नैनोमीटर पर आधारित है, सेवन नैनोमीटर पर चलता है। तो परफॉर्मेंस में यहाँ पे ज़्यादा कुछ अंतर देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा सा लाइटली बेटर हो सकता है डायमेंसिटी एट हंड्रेड सॉरी दोस्तों डायमेंसिटी सेवन हंड्रेड प्रोसेसर जो Realme eight five G phone में दिया गया है। दोनों फ़ोन का वॉइस यूज़र इंटरफेस का बात करें तो Realme eight five G phone में Android eleven out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में Realme U I two point zero दिया गया। और यहाँ पे बात करें तो OPPO A74 phone, इसमें भी Android eleven out of the box देखने को मिल जाता है और साथ में कलर ओएस इलेवन दिया गया है। दोनों फ़ोन का वारंट का बात करें तो OPPO A74 phone में एक ही वारंट दिया गया है, six G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। और यहाँ पे बात करें तो Realme eight five G phone, इसमें दो वारंट दिया गया, जो बेस्ट वारंट है four G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है और जो हायर वारंट है eight G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। दोनों फ़ोन में मेमोरी कार्ड एक्सपेंडेबल कर सकते हैं, अलग से मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। दोनों फ़ोन का बैटरी का बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम बैटरी दिया गया, फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है दोनों फ़ोन में। फास्ट चार्जिंग का बात करें तो दोनों फ़ोन में एटीन वाट का fast charger out of the box देखने को मिल जाता है। दोनों फ़ोन में फास्ट चार्जिंग भी सेम दिया गया और बैटरी भी सेम दिया गया है। दोनों फ़ोन का यूएसबी कनेक्टर का बात करें तो USB type C two point zero दिया गया। दोनों फ़ोन का ब्लूटूथ वर्जन का बात करें तो फाइव पॉइंट जीरो ब्लूटूथ वर्जन दिया गया। दोनों फ़ोन में three point five M M audio jack भी दिया गया है। दोनों फ़ोन का सिम सपोर्ट का बात करें तो दोनों फ़ोन में फाइव जी सपोर्ट देखने को मिल जाता है, फाइव जी सपोर्ट दिया गया। Realme eight five G phone में dual five G SIM support देखने को मिल जाता है, दो फाइव जी सिम एक ही साथ में यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करें तो OPPO A74 phone, इसमें single five G SIM support दिया गया है। इसमें एक ही सिम में एक ही सिम में four G five G SIM use कर सकते हैं। और ये दोनों फ़ोन का सिक्योरिटी फीचर का बात करें तो दोनों फ़ोन में फेस अनलॉक देखने को मिल जाता है और दोनों फ़ोन में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया। साइड में जो पावर बटन है, पावर बटन में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। दोनों फ़ोन का बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन का बात करें तो दोनों फ़ोन में काफ़ी अच्छा बढ़िया शाइनी डिज़ाइन दिया गया है। ग्लासिक फिनिशिंग बैक देखने को मिल जाता है, लेकिन ग्लास नहीं दिया, दोनों फ़ोन में प्लास्टिक बैक दिया गया है। तो डिज़ाइन पर यहाँ पे मेरे ख्याल से थोड़ा सा बेटर रहेगा Realme eight five G phone, इसमें डिज़ाइन काफ़ी अच्छा शाइनी दिया गया है। दोनों फ़ोन का प्राइस का बात करें तो OPPO A74 phone का जो वेरिएंट है six G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है seventeen thousand nine hundred ninety rupees पर अवेलेबल है। और यहाँ पे बात करें तो Realme eight five G phone, इसका जो बेस्ट वेरिएंट है four G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees पर आता है। और इसका जो हायर वेरिएंट है eight G B RAM one twenty G B internal storage के साथ में आता है। इसका प्राइस है sixteen thousand nine hundred ninety nine rupees पर आता है। दोनों फ़ोन का अवेलेबिलिटी का बात करें तो Oppo A seventy four five G phone, ये फ़ोन अमेजन पर अवेलेबल है और इसका फास्ट सेल होने वाला है ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को अमेजन पर। और यहाँ पे बात करें तो Realme eight five G phone, ये फ़ोन फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है और इसका फास्ट सेल होने वाला है ट्वेंटी एट अप्रैल को फ्लिपकार्ट पर और रियलमी डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। तो बस तो ये था कुछ specification details Realme eight five G और Oppo A seventy four five G phone का। आपको दोस्तों इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेटर लगा और कौन सा फ़ोन आप परचेस करना चाहोगे आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। और ये दोनों फ़ोन का कंफ्यूज का बात करें तो इन दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन बेटर है, तो मेरे ख्याल से यहाँ पर विनर बन जाता है Realme eight five G phone. इसमें आपको ज़्यादा तो डिफरेंस स्पेसिफिकेशन में देखने को नहीं मिलता है, ऑलमोस्ट सब कुछ सेम दिया गया है। थोड़ा परफॉर्मेंस में थोड़ा सा लाइटली बेटर हो सकता है और डिज़ाइन थोड़ा सा बढ़िया दिया गया है और डुअल फाइव जी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। लेकिन इसमें प्राइस आपको काफ़ी कम प्राइस में देखने को मिल जाता है। इसमें आपको eight G B RAM one twenty G B internal storage मिल जाता है सेवनटीन थाउजेंड में। और यहाँ पे बात करें तो Oppo A seventy four five G phone, ये phone six G B RAM one twenty G B internal storage देखने को मिलता है एटीन थाउजेंड में। तो वन थाउजेंड रुपीज़ कम प्राइस में मिल जा रहा है। अगर आप लोग फोर जी वेरिएंट लोगे तो आपको यहाँ पे और कम प्राइस में मिल जाएगा, पंद्रह हज़ार में मिल जाएगा फाइव जी फ़ोन। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे विनर है Realme eight five G phone. आपको कौन सा फ़ोन बेटर लगा, आप कौन सा फ़ोन परचेस करना चाहोगे, आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। तो बस तो, तो वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके जाइए और हो सके तो अपने टेक्निकल Amir Uddin यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साइड पर जो बेल आइकन आएगा उस पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी मैं अपडेट डालूंगा आप लोगों को मिलते रहेगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करता हूँ, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।